खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
कोरोना की इस वैश्विक महामारी के बीच सऊदी अरब में आज से G-20 देशों का आपातकालीन शिखर सम्मेलन शुरू होने जा रहा है, जिसकी अध्यक्षता सऊदी अरब के सुल्तान सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊद करेंगे। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होने वाले इस सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत दुनिया के कई शीर्ष नेता coronavirus महामारी से निपटने के उपायों पर चर्चा करेंगे। बता दें कि इस वायरस से अब तक बीस हजार से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है। साथ ही आम जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है और कारोबार पूरी तरह से ठप पड़ चुका है। G-20 की अध्यक्षता कर रहे सऊदी अरब ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए G-20 शिखर सम्मेलन आयोजित करने का आह्वान ऐसे समय पर किया है जब इस वैश्विक संकट से निपटने को लेकर समूह की बड़ी अर्थव्यवस्था वाले देशों द्वारा तेजी से कदम न उठाने को लेकर आलोचना हो रही है। बुधवार को जारी आधिकारिक बयान के अनुसार बैठक में coronavirus महामारी और उसके मानवीय और आर्थिक प्रभावों से निपटने के समन्वित उपायों पर विचार किया जाएगा। बैठक में इटली, स्पेन, जॉर्डन, सिंगापुर और स्विट्जरलैंड जैसे coronavirus से प्रभावित देशों के प्रतिनिधि भी शामिल होंगे। साथ ही रूस के राष्ट्रपति पुतिन भी इस G-20 सम्मेलन में शामिल होंगे। G-20 बैठक का उद्देश्य सदस्य देशों के लिए सबसे खराब स्थिति में अपनी चिकित्सा क्षमता को बढ़ाने का है। साथ ही वायरस के प्रसार को रोकने और उसके इलाज के लिए वैज्ञानिक प्रयास करने का होगा। प्रधानमंत्री मोदी इस बैठक में coronavirus के खिलाफ चल रही लड़ाई को वैश्विक लड़ाई में बदलना चाहते हैं, जहां प्रतिभागी देश अपने चिकित्सा ज्ञान और संसाधनों में तालमेल की मदद से वायरस के प्रसार को रोकने में मदद कर सके। इस बैठक में संयुक्त राष्ट्र, विश्व बैंक, WHO, विश्व व्यापार संगठन, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन जैसे शीर्ष संगठन भी शामिल होंगे। बैठक में आसियान यानी दक्षिण पूर्व एशियाई देशों का संगठन, अफ्रीकी संघ, खाड़ी सहयोग परिषद और अफ्रीका के विकास के लिए नई भागीदारी यानी NEPAD जैसे क्षेत्रीय संगठनों के प्रतिनिधि भी शामिल होंगे। G-20 में भारत के अलावा अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, Germany, France, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण कोरिया, तुर्की, ब्रिटेन और अमेरिका शामिल है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में वर्तमान में चीन की अध्यक्षता में 15 सदस्यीय समिति तक सीमित होने की बजाय G-20 में 46 देशों वाला एक प्रतिनिधि निकाय है। इसमें शामिल लगभग सभी देशों में इस वायरस ने कहर बरपाया हुआ है। ऐसे में इस सम्मेलन में coronavirus की वैश्विक महामारी से निपटने के लिए क्या फैसला लिया जाता है, ये देखने वाली बात होगी। India Time24 News के लिए दीपक की रिपोर्ट।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।